गाजियवाद All India Bank Association की तरफ से दो दिन की हर्ताल का आवाहन किया गया यह हर्ताल 31 जनवरी से एक फरवरी तक रहेगी दो फरवरी से सभी बैंक अपने पूर्व निर्धारित समयानुसार खुल जाएंगे हर्ताल की वज़े से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है वहीं बैंक कर्मचारियों का कहना है कि लगातार 3 साल से वेतन बढ़त्री को लेकर वह सरकार से मांग कर रहे थे लेकिन सरकार द्वारा उनकी मांगों को नजर अंदाज किया जा रहा है जिसकी कर्मचारियों ने बताया कि अगर सरकार ने तब भी मांगे नहीं मानी तो वह एक अपरेल 2020 को अनिश्चित काली इन हरताल पर बैंक कर्मी करेंगे ऐसे में जब बैंक के खाता धारक बैंक पहुंच रहे हैं तो उन्हें बैंक बंद मिल रहे हैं ऐसे में बजुर्क महिला न लंबित है सरकार के पास और हम लोग उनसे वारता करकर के हार गए हैं दो परशेंट से इन लोगों ने बढ़ते बढ़ते कल तक तेरे परशेंट तक आया है और तेरे परशेंट के बाद भी आज हम लोगों की बेतन ब्रदी के बाद यह पोजिशन है कि हमारे जो इलावा जिसमें छे दिन होली के असपास छे दिन लगातार बैंक बंद रहेंगे और उसके बाद भी अगर वो लोग नहीं मांगते हैं तो हम लोगों की फर्ष्ट अपरेल से अनिस्चित काली नरताल हम लोग वो दिया हुआ है हमने नोटिस गौर्णमेंट को जो कि हम लोग करने पैसे निकालने के लिए आया था बट मेजर जो प्राब्लम जो है सिटीजन की कि कोई सूचना पूर्व में किसी भी ग्रहक को नहीं दे गई है इसकी वजह से लोग काफी परशान है और अंटाल का सूचना दी गई है कितने दिन के दो दिन की बता रहे हैं कि मर्च में भी हर्दाल चार-पाइदिन की होगी और यह सब इगर इमकी कोई समस्यां है है तो सरकार से बात करें हर्टाल करने। से कोई भी साधन नहीं निकलेगा। पीसानी निकलता है。 अंगर पैसा नहीं निकला तो बाहर जाना मुझे तो आउट इस्टेशन आपको मालूम नहीं था कि बैंकों के हरताले नहीं नहीं बताया प्राइले से कोई सुसना ही नहीं देते हैं कि